Hello everyone, welcome to miniscook. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ कॉर्न मेथी मलाई की रेसिपी। इसे बनाने में सिर्फ 20 मिनट लगते हैं और बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होता है। तो आइए अब हम जल्दी से शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिए हैं दो कप कॉर्न। इसे मैंने अच्छे से ब्लांच करके लिए हैं। इसे अब हम साइड पर रख देते हैं और यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है, उसमें मैं ऐड करूँगी एक बड़ा चम्मच तेल। जैसे ही तेल हमारा गर्म होता है हम उसमें थोड़े से खड़े मसाले ऐड करेंगे। तीन elaichi, तीन black pepper और आधा दालचीनी का टुकड़ा लिया है। और साथ ही में मैंने यहाँ पर आधा इंच अदरक और पाँच से छः कलियाँ मैंने लहसुन की ली है। और अब मैंने यहाँ पर दो बड़े प्याज इसे मैंने इस तरह से चॉप करके लिए है, वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी और इसे अच्छे से एक से दो मिनट के लिए पका लेंगे। और अब हम इसे तीखा बनाने के लिए उसमें ऐड करेंगे हरी मिर्च। तो यहाँ पर दो हरी मिर्च ली है मैंने। और साथ ही में मैंने यहाँ पर एक मीडियम साइज को tomato इसे मैंने इस तरह से चॉप करके लिया है। और साथ ही में मैंने यहाँ पर थोड़े से काजू और दो टेबलस्पून मैंने melon seeds लिए हैं, वो मैं इसमें ऐड करूँगी। स्वाद अनुसार हम उसमें नमक ऐड करेंगे और वन फोर्थ टीस्पून हम उसमें हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। हल्दी पाउडर ऐड करने से हमारी gravy में कलर बहुत अच्छा आएगा। अब हम सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे और जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब ढक्कन को हम बंद कर देंगे और उसे तब तक पकाएंगे जब तक कि अच्छे से सॉफ्ट ना हो जाए। दो से तीन मिनट के बाद अब हम उसे चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि अब ये अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। इस स्टेज पर हम गैस की फ्लेम को बंद कर देंगे और इसे अच्छे से ठंडा होने देंगे। और जब ये कम्प्लीटली ठंडा हो जाए तब मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बाउल लिया है, उसमें हमने जो gravy का मिक्सचर बनाकर रेडी किया था वो हम इसमें ऐड कर देंगे। इसमें अब कुछ भी ऐड करने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ढक्कन को हम बंद कर देंगे और इसकी स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि बहुत ही अच्छे से इसकी पेस्ट बनकर रेडी हो चुकी है। आप देख सकते हो कि इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। अब मैंने यहाँ पर एक पैन लिया है, उसमें मैं वन टेबलस्पून जितना तेल ऐड करूंगी और जैसे ही तेल हमारा गर्म होता है मैंने यहाँ पर एक कप जितनी methi, इसे मैंने अच्छे से वॉश करके चॉप करके लिया है, वो मैं इसमें ऐड करूंगी। और साथ ही में मैं उसमें स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक ऐड कर दूंगी।
और फिर हम उसे दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेंगे, क्योंकि methi पकने में बहुत ज़्यादा समय नहीं लगता है। और फिर हमने जो पेस्ट बनाकर रखी थी वो हम इसमें ऐड कर देंगे और फिर अच्छे से मिक्स कर देंगे। जब ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम उसमें ऐड करेंगे दूध। तो यहाँ पर मैंने हाफ कप जितना दूध लिया है वो मैं इसमें ऐड कर दूंगी और फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हमें इसे अच्छे से पकाना है और जल्दी से पकाने के लिए हम उस पर ढक्कन लगा देंगे और सात से आठ मिनट के लिए इसे अच्छे से पका लेंगे। और फिर हम उसे चेक कर लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि बहुत ही अच्छी तरीके से पक चुकी है। और अब हमने जो ब्लांच करके कॉर्न रखा था वो हम ऐड करेंगे। और साथ ही में मैंने यहाँ पर वन टेबलस्पून जितनी कसूरी methi ली है वो मैं इस तरह से क्रश कर कर फिर इसमें ऐड कर दूंगी। कसूरी methi ऐड करने से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। लास्ट में हम थोड़े से धनिया के पत्ते चॉप करके इसमें ऐड कर देंगे और फिर इसे हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और दो मिनट के लिए इसे पका लेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि बहुत ही कम टाइम में और बहुत ही टेस्टी corn methi malai बनकर अब रेडी है। गैस की फ्लेम को हम ऑफ कर देंगे और इसे सर्व कर लेंगे। Corn methi malai खाने में बहुत ही टेस्टी बनता है और आप इसे रोटी के साथ या तो फिर पराठे के साथ ले सकते हो। ठंडी के सीजन में corn methi malai खाने में बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। I hope आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो और वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलेंगे नए रेसिपी के साथ और तब तक के लिए बाय बाय।